Lathe Modifier द्वारा अक्ष के चारों ओर 2D लाइन को घुमाकर 3D ऑब्जेक्ट बनाए जाते हैं। जिस प्रकार कुम्हार अपना पहिया घुमाता है और मटके के एक ओर अपना हाथ लगाकर मटके को आकार देता है, Lathe Modifier इसी तरीके से काम करता है। चलिए अब सीधा पॉइंट पर आते हैं। फ्रंट व्यू को मैक्सिमाइज कर लेते हैं। कीबोर्ड के जी बटन द्वारा ग्रिड को हाइड कर देते हैं। मैं लाइन टूल के द्वारा शेप बनाता हूँ। अगर लाइन सेलेक्ट ना हो तो लाइन को सेलेक्ट कर लें। मॉडिफायर में आकर मॉडिफायर लिस्ट खोलें। कीबोर्ड का एल बटन प्रेस करें। Lathe Modifier लिस्ट में सबसे ऊपर आ जाएगा, इसे सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करते ही ये लाइन पर अप्लाई हो जाएगा। Lathe Modifier के सामने ये जो एरो है इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ से एक्सिस को सेलेक्ट कीजिए और कीबोर्ड पर पी बटन दबाकर पर्सपेक्टिव मोड में आ जाइए। व्यूपोर्ट का एंगल सही कर लेते हैं ताकि मॉडिफिकेशन को ठीक से देख सकें। अगर मूव टूल सेलेक्ट ना हो तो उसे सेलेक्ट कर लें। अब एक्स एक्सिस पर गिज्मो को मूव करें। इसके अलावा आप लाइन टूल में जाकर लाइन में जो भी मॉडिफिकेशन करोगे वो सब यहाँ पर मॉडल पर अप्लाई होगा। तो इस प्रकार से Lathe Modifier काम करता है। लेथ टूल के द्वारा आप वाइन ग्लास, बोतल, कोई भी राउंड शेप आसानी से बना सकते हैं। इस ट्यूटोरियल में इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। जो नए बच्चे 3ds Max सीख रहे हैं उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। याद रखो, आप देश की इकाई हो। यदि आप अपनी स्किल बढ़ाते हो तो देश एक कदम आगे बढ़ जाता है।